इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। New Silofast D 8 tablet दो दवाओं से मिलकर बना है, जो पुरुषों में बढ़े हुए प्रोस्टेट ग्रंथि के इलाज के लिए अलग अलग तरीकों से काम करती है। यह पेशाब करने में कठिनाई या अधिक बार शौचालय जाने की आवश्यकता जैसे लक्षणों से राहत दिलाने में मदद करता है। यह प्रोस्टेट कैंसर की रोकथाम के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है। New Silofast D 8 tablet को हर दिन एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए। इसे साबुत निगल लें, इसे तोड़ना, चबाना या कुचलना नहीं है। आपका डॉक्टर आपके लिए सबसे उपयुक्त खुराक निर्धारित करेगा। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए तथा आपके लक्षणों का प्रभावी तरीके से इलाज करने के लिए आपको कोई भी खुराक छोड़नी नहीं चाहिए, भले ही आपको बेहतर महसूस हो रहा हो। इस दवा के सबसे आम Side effects में सेक्स की इच्छा में कमी, इरेक्शन में परेशानी, नपुंसकता, स्तन कोमलता और स्तनों का बढ़ना शामिल हैं। अगर आप इन साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या यह ठीक नहीं हो रहे हैं तो सलाह के लिए डॉक्टर से बात करें। आप चक्कर आना या बेहोशी भी महसूस कर सकते हैं। जब आप पहली बार यह दवा लेना शुरू करते हैं तो ये जोखिम अधिक होते हैं। याद रखें, आपके डॉक्टर ने आपको यह दवा इसलिए दी है क्योंकि इसके फ़ायदे साइड इफ़ेक्ट के जोखिमों से अधिक हैं। इस दवा को महिलाओं या बच्चों द्वारा नहीं लिया जाना चाहिए। इसे लेने से पहले अगर आपको लो ब्लड प्रेशर या लिवर या किडनी की कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। यह दवा उपयुक्त नहीं हो सकती है। यह अन्य दवाओं को भी प्रभावित कर सकता है या उनसे प्रभावित हो सकता है, इसलिए अपने डॉक्टर को आपके द्वारा ली जा रही अन्य सभी दवाओं के बारे में जानकारी दें। आपको सेक्स के दौरान कॉन्डोम पहनने और अपने ब्लड प्रेशर को नियमित रूप से चेक करने की सलाह दी जा सकती है। अगर आप शराब का सेवन करते हैं तो अपनी हेल्थ केयर टीम से बात करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।